नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है इंडियन आर्किटेक्ट के यूट्यूब चैनल Chetan Production पर। और आज जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं ये मिस्टर Rajvardhan Singh जी के लिए हमने डिजाइन किया है, जो चौपन फीट बाई सत्तर फीट East Facing का प्लॉट है, लगभग अड़तीस सौ स्क्वायर फीट या एक सौ पिचानवे स्क्वायर मीटर पर। देखते हैं इस प्रोजेक्ट में हमने क्या स्पेशल चीजें डाली है जिसे इंजीनियर राहुल चंगेरिया ने डिजाइन किया है। ये जो प्रोजेक्ट है हमारा 505, 505 नंबर का प्रोजेक्ट है, चौपन फीट बाई सत्तर फीट पे डिजाइन किया हुआ है। मीटर पे देखा जाए तो सोलह पॉइंट छियालीस बाई इक्कीस पॉइंट चौंतीस मीटर पे हमने इसको डिजाइन किया है। प्लॉट एरिया लगभग सैंतीस सौ अस्सी स्क्वायर फीट होता है। स्क्वायर मीटर पे जाते हैं तो लगभग तीन सौ इक्यावन पॉइंट पैंतीस स्क्वायर मीटर होता है। बिल्टअप एरिया जो हमने लिया है वो इक्कीस सौ स्क्वायर फीट है, एक सौ पिचानवे स्क्वायर मीटर। ये जो प्लान है पूरा अकॉर्डिंग टू वास्तु हमने इसको डिजाइन किया हुआ है, जो कि टू बी एच के इसे शॉर्टकट में कहा जा सकता है। यह प्लान की कुछ विशेषता है, आइए हम इसके कुछ क्यू फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो प्लान है, इसे हमने डुप्लेक्स सी शेप का स्टेयरकेस दिया है, जिसमें हमने two bedroom, two attach toilet with dressing इसमें दिए हैं। एक कॉमन टॉयलेट, एक किचन, उसके साथ में स्टोर, एक कॉमन स्टोर, एक हमने इसमें कार पार्किंग और बाइक पार्किंग के लिए स्पेस निकाला है। साथ ही साथ में हमने इसमें लिविंग एंड डाइनिंग हॉल दिया है, ड्राइंग हॉल रूम अलग से दिया है, पूजा के लिए स्पेस दिया है और बैठने के लिए एक अलग से स्पेस हमने इसमें दिया हुआ है। इस प्लान की खासियत यह है कि चारों तरफ से खुला होने के कारण इसमें आपको वेंटिलेशन बहुत अच्छे से मिलेगा और हेरिटेज पैटर्न पे हमने इसको डिजाइन किया है। जो राजस्थान का बेसिक हेरिटेज पैटर्न है उसको हमने ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया है। इस पर क्लाइंट की रिक्वायरमेंट। ओपन टेरेस का स्पेस आपको पूरा इसमें छत पर जाकर स्पेस मिल जाता है और लगभग 25 से 30 लाख की एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग में ये प्रोजेक्ट पूरा कंप्लीट आपको मिल जाएगा। आइए इस प्रोजेक्ट के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप देखिए इसका ये प्लान, जो आप देखेंगे चौपन फीट इसकी विड्थ है और लगभग सत्तर फीट के आसपास इसकी लेंथ है। East Facing में होने के कारण से हमने सेंटर से एंट्रेंस दिया है। जब हम सेंटर में जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक पोर्च मिल जाता है तेरह फीट छह इंच बाई दस फीट नौ इंच का, और इसी के आगे से आपको मिलता है एक सीट आउट का एरिया और उससे अंदर जाते हैं तो एक कॉमन एंट्रेंस वाला एरिया आपको मिलता है, जहां पर आप एक सोफा लगा करके आने वाले गेस्ट को बिठा सकते हैं। इसी के साथ में हमने एक अलग से ड्राइंग रूम भी डिजाइन किया है जो बारह फीट बाई पंद्रह फीट की साइज का है, जिसका डायरेक्शन नॉर्थ है। इससे हम आगे चलते तो हॉल मिलता है हमें, डाइनिंग हॉल, और इसी डाइनिंग हॉल के साथ में हमने अग्निकोण में किचन दिया है तेरह फीट बाई दस फीट का, और इस किचन के साथ में किचन के सामान रखने के लिए हमने स्टोर दिया है नौ फीट बाई चार फीट दस इंच का, और इसी किचन के पास से हमने दिया है स्टेयरकेस फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए। आइए आगे देखते हैं हम इसमें जो नॉर्थ डायरेक्शन आता है, यहाँ पर हमने ओपन एरिया दिया है ताकि कपड़े वगैरह धोने के लिए वॉश एरिया बनाया जा सके, और इसी के पास में हमने यहाँ पर एक ड्राइंग स्पेस भी या लिविंग स्पेस जिसे कह सकते हैं फैमिली पर्सन्स के लिए बैठने के लिए, वो हमने ग्यारह फीट बाई चौदह फीट में स्पेस दिया है। इससे आगे चलते तो ईशान कोण में हमने पाँच फीट बाई सात फीट का एक पूजा रूम डिजाइन किया है, पाँच फीट बाई सात फीट का, जहाँ पर ईशान कोण होने के कारण से इसी जगह पर पूजा का स्पेस बेस्ट रहता है। इससे हम आगे चलते हैं तो हमें पीछे की तरफ दो बेडरूम मिलते हैं, बारह फीट ग्यारह इंच बाई चौदह फीट का आपको नैऋत्य कोण में बड़ा बेडरूम मिलता है, जिसके साथ में वार्डरोब है, एक अच्छा खासा ड्रेसिंग है पांच फीट बाई पांच फीट का, और उसी के साथ में एक अटैच टॉयलेट है जिसकी साइज है पांच फीट आठ इंच बाई आठ फीट तीन इंच। मास्टर बेडरूम होने के कारण स्टोरेज कुछ ज्यादा ही होता है, इसलिए हमने ग्यारह फीट बाई पांच फीट का एक स्टोर रूम एक्स्ट्रा इसके साथ में दिया है। इसी के साथ में हमने यहाँ पर नॉर्थ और वायु के बीच में हमने एक बेडरूम दिया है तेरह फीट बाई चौदह फीट का, पांच बाई पांच फीट का ड्रेसिंग और पांच फीट आठ इंच का हमने दिया है एक अटैच टॉयलेट। तो ये प्लान आपको कैसा लगा आप मुझे जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें और इसमें कमेंट्स जरूर दें। आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी मित्र के, दोस्त के, रिश्तेदार के काम आ सकता है तो आप उसके साथ जरूर शेयर करें। आइए हम इसके एलिवेशन पर डिस्कस करते हैं। ये जो एलिवेशन हमने डिजाइन किया है आप देखेंगे बिल्कुल हेरिटेज पैटर्न पे हमने इसको डिजाइन किया है। यहाँ पर किचन आता है और यहाँ पर ड्राइंग रूम आता है और इन दोनों में हमने गोखड़े को बाहर निकाला है, विंडो को तकरीबन तीन फीट बाहर निकाल के तीन तीन इसमें आर्चेस दिए हैं जो वास्तु के हिसाब से और हेरिटेज के हिसाब से बहुत पॉजिटिव होते हैं। ये जो गोखड़ा है यहाँ पर आप किसी भी पर्सन को लिठा सकते हैं, बैठा सकते हैं या दीवान की तरह भी ये काम में आ सकता है। इसकी लुकिंग को और खूबसूरत बनाने के लिए हमने फर्स्ट फ्लोर पे भी इसको कंटिन्यू किया है और यहाँ पर एक आपको दिखेगा पिरामिड टाइप का हमने शेप दिया है जो राजस्थानी पैटर्न का एक बेसिक पैटर्न दिखाई देता है। पोर्च के ऊपर भी हमने चार पिलर खड़े करके स्लैब डाला है और उसके ऊपर हमने रेलिंग्स लगाई है और इसमें आर्चेस दिए हैं ताकि इसकी ब्यूटी और बढ़ जाए। चारों तरफ पेरापेट वाल पे हमने कंगूरों की डिजाइंस दी है जिससे इसकी ब्यूटी और भी अच्छी बढ़ जाती है। इसी में आप देखेंगे हमने चारों तरफ इसमें छज्जे को निकाला है ताकि बारिश का पानी डायरेक्ट दीवार पे आकर के सीलन ना मारे। देखते हैं हम इसके दूसरे एलिवेशंस को। ये एलिवेशन फ्रंट साइड से है जिसमें हमने कलर्स को चेंज किया है और वॉल पर कुछ डिजाइन्स को डाला है। आपको दोनों में से कौन सा एलिवेशन अच्छा लगा मुझे आप जरूर बताइएगा। आइए हम देखते हैं इसके वॉक थ्रू को और आप इसको एंजॉय करिए।